अपनी हैंड राइटिंग कैसे सुधा रें लेखन के समय सावधानिया सबसे पहले सही तरीके से बैठें ये तरीका सही तरीका है और ये तरीका गलत तरीका है पिन सही इस्तिमाल करें सही पिन का चुनाव करें सुच कागज का चुनाव करें साप कागज का चुनाव करें मूल आकारों को पहचाने जो अक्षर जिस आकार में बनता है उस आकार पर सदय वद्धान दें अक्षरों का टेढ़ापन देखें हर जगे टेढ़े अक्षर एक सीद में होने चाहिए ऐसा नहीं है कि एक जगे आप बाई तरफ तिर्चे लिखते हैं और दूसरी जगे आप दाई तरफ तिर्चे लिखते हैं तो ये कदाचित ध्यान रखें अक्षर एक तरफ को ही पूरे पेज में तिर्चे होने चाहिए सन्रेखण यानी की प्रिष्ट की लाइन को देखें लाइन के अनुरूप ही अक्षर हो अक्षरों के मद्ध रिक्ट स्थान को देखें बीच की दूरी अक्षरों की दूरी देखें इस तरह उचित रिक्ट स्थान नहीं है परी कलतियों को देखें और सुधार करें प्रेरणा है तो जिनकी अच्छी लिखावट है उनकी देखें उनके जैसी बनाने की कोशिश करें प्रति दिन 4-5 पेज अभ्यास करें लेक सुधारने की कुछ और महत्वों टिप्स लिखने की आदट डालें तर दूसरों से लिख्माएं न टाइपिंग करें लिखने में जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें अक्छर को सही तरीके से बनाएं सही रूब में अक्छरों के आकार प्रध्यान में छोटा बड़ा ना बनाएं पेन सही तरीके से पकड़ें और जिससे राइटिंग अच्छी बने वो पेन प्रियोग करें स्वच लिखें और इस पश्ट लिखें योपी बोर्ट परिक्षा में बेहतर अंक पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए ग्यान सिंधु कोचिंग क्लासेस यहां मिलती हैं लाइब क्लासेस आप सभी को रेगुलर तो सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ बेल आइकन अवश्य दबा देना